हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 सर्च इंडेक्सिंग को कैसे इनेबल करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले दिखाता हूँ, यहाँ पे आप search पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप कोई भी चीज़ search करेंगे तो search करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे दिख जाएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा search indexing was turn off, यानी यहाँ पे ये ऑफ है। तो इसको कैसे ऑन करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको इनेबल करने के लिए आपको क्या करना है, search पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है सर्विसेज, सर्विसेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको डन करना है। इसको डन करने के बाद यहाँ पे आपको search कर लेना है विंडो search. यहाँ पे आपको सबसे नीचे जाना है। सबसे नीचे जाने के बाद वहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे आपको search करना है विंडो search. यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो search, इसके ऊपर आपको क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। ऐसे ही आपके केस में भी मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, विंडो search के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टार्टअप टैब के आगे यहाँ पे डिसेबल होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इनेबल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं ये इनेबल हो गया होगा। चेक करने के लिए आपको क्या करना है, search पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे search करके देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको कोई भी एरर नहीं दिखेगा, यानी ये इनेबल हो चुका है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.